मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वेसे स्टूरेंट्स जिनको जो है प्रिप्ना बाइब कर सको अपने तरह से जो बन पाह आपको एक है आपको पर सको है एकना है नम इस युषाई प्रिट जो आड़ सिल कश्राइब है आपको एक यूक इल्पर सको इस वेसे इधू करें सिर्ट फोटी अधीन टरॉट थी तरी तरह से से 18, 19, इंवार्मेंट साइन्स से आपके बहुत सारे कोश्चन्स आपको पूछे जाएंगे और इंवार्मेंट साइन्स का वेट इच बहुत ज्यादा है इससे बहुत ज्यादा कोश्चन्स आते हैं आपके इंवार्मेंट साइन्स से राइट तो हम कोशिस करेंगे कि इन्वार्मेंट साइन्स की मैक्सिमन कुश्चन से मैक्सिमन टॉपिक को आपको मैं कवर कर पाऊं यहां ते वैसे श्ट्रंस जो स्विल सर्वेसिस का भी त्यारी करना चाहरा है उनको भी इनके लिए भी फायदे बंद होगा है ना मैं संकर आयस को इसके जो बेसिक बूक है इन्वार्मेंट साइन्स का एक तो बूक आप ले लिजेगा संकर आयस का इसका इसका जो इसको आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं सभी ओसा मेरा नाम स्यवार्मी यह वाच्ट आपका मेरा यह वाट्षाप नंबर है इस वाट्षाप नमबर पर आप हायलेकर वेक्ररत वेस अनुपक्रर्णकों कं तो भी सक्वान्स वार्णारण बसके सकते हैं. So, if you want to connect with me, then you can WhatsApp on this number and let's start… This is my YouTube channel, get UPC IES Makers. So, just Subscribe it, and let's just start the topics, right. So, environment science… What is the weightage of the environment science in the IES अए एश एडर्णारण Carm gj多वार्णे हैं? So, there are 10 to 12 questions asked in your environment science, in the pronouns sections right so it is very very important around 20 to 24 marks in the gs portion of the engineering services so the weightage of the environment science is very large as compared to other subjects and it is the conceptual subjects and it is very very important and very interesting subjects right so students yaha par you have meh bhaat achshya tarikaya so first of all what is the what do you mean by environment environment jambi hum environment ki baat karraya it means aas paas ke jitne bhi chijay hai that is living things non-living things that will be collective approach that is nothing but your environments right so starts the first topic and the first chapter it is nothing but ecology so what do you mean by the ecology ecology and what is the mean of the ecology right so the ecology is nothing but oikos plus logos this is the connection of the ecology right so ecology forms by the two words and this is nothing but oikos plus logos logos means a study and the oikos means place to live is in the ecology so that is nothing but study of the home of the nature and that is called ecology right so in the ecology the classification of the animal on the basis of the habitat and habitats right so that is the habitat right so that it is good for the habitat right that is nothing but ecology so the ecology is nothing but the classification of animals and this which classification of the animals in the basis of the habit and habitat it means कहाँ पर वो रह रह रहे हैं उनके उपर वो डिपेंड कर रहा है उसके हैविटाट क्या है उसके आसके इंवार्मेट कैसे है जहाँ पर रह रहे हैं उसके नेचर आप स्वाइल क्या है क्लाइमेट क्या है वेजटेशन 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 क्या है वे यहां पर आपका क्या है कि बाइवटीक और एबाइवटीक इसी नथी बट इस नथी बट इस अप्ट एकलाजी वन इस तब बाइवटीक अनदर इस दर एबाइवटीक कंपोनेंट्स जितने भी जीवजनतू है जो लिविग तिंस है अल लिविग तिंस अप्ट इस तो बीवटीक अधिव जीवजनतू है जो जीवजनतू है जहां उसकी इंवर्मेंट है उसकी स्वाइल की नेचर है उसकी क्लाइमिट की नेचर है जीवजनतू है जितने भी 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 औक बिल्पिक धिए बिल्पिक प्रिक्टेंट उप्राइटा तरे उltरेंड एंगुल का अअप ट्च में जिस्दनिर जिपलSON निए ट्री ऑिया जिए लिव इकला था यज्टनिर एव बिल्पादिक जिए लिए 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 ॉऴऀ چ्थनिर काया बिल्पिक झानना कि अपना जो वो जब त्यार करते हैं वो जी जंतु को पालते हैं और दूसरे के लिए हेट्रोटॉप्स का भी काम करते हैं मतलब यहां पर देख रहे हैं इक कंपोजर का भी काम करेगा तो ग्रीन प्लांट जितनी भी हैं डाड़िज कम संदर यूर बायोटिक कंपोनेट्स ना कंपोनेट्स दूसरा कंपोनेट्स रडियेसंस अगर हम बात करें जैसे संसे आपको जैसे ऐसे कंपोनेंट्स जो एक दूसरी को पर राख हैं साथ में रहकर के आगे बढ़ते हैं सेवर्थ जियुप करूंदेंट्स लिए इसलिद मील करें पाल गहले прекesen पॉल juice के अन्दर आते हूं इमनूैंज पीक यह हैं लिविन कामोंचे लिविन यहिए इसे नाधिन बट रो वट कैवार्टेल के उपड़न्स ईप्ड़नुमे flow, that is abiotic components, water, abiotic components, atmospheric gases, wind, this is nothing but your abiotic components, fire, abiotic components, gravity, topography, soils, these all are the abiotic components, जितने भी non-living things are, that is, comes under the abiotic components, right, now, अब आम लों बात करते हैं, कि जो living organism है, levels you have organisms के, वो कौन कौन से components से बने होते हैं, so, what is the, what are the levels of organizations in ecology, right, so, in the ecology, what are the types of the organizations, and किस-किस components से मिल कर के एक कुरा बयोस्पेर का निर्मान होता है, that is nothing but different types of the levels, which is found in your ecology systems, right, so, first of all, क्या होगा, इसको आप ऐसे समझे, जैसे individual, हम एक being human, एक individual है, हम है, right, मेरा नाम सुसील कुमार है, मैं एक individual आदम है, ठीक है, मैं एक परिवार का हिस्सा हूँ, right, I am the part of one family, now, being a human, मेरी कुछ प्रोड़क्टिव सिस्टम होगे, मेरी एक population जन्रेट होगा, and after the productivity, मेरी एक पुछ फैबली होगे, right, so, family becomes your populations, so, इंडिविजुल को एन था मैं, इंडिविजुल से क्या मन गया, पॉपलेशन से मन गया, अब मैं जिस सोसाइटी में होंगा, तो सोसाइटी कम, I am the part, I will be the part of any society, or we can say, I will be the part of any community, right, so, I am Hindu community, और Muslim community, और Sikh community, so, किसी रख किसी एक कॉमुनिटी में belong कर भीबब है, right, and community जब हो जाएगा, उसके बाद हम बड़ा community की बात करेंगे, community के साथ साथ बहुत सारे होंगे, कि मुझे दूसरे community को भी देखना है, अपने community को भी देखना है, and पूरे environment, ecosystem सबको देखना है, तो एक ecosystem का निर्मान होगा, right, and the ecosystem के बाद आपके bio कर निरॉबार होगा, और पूरे जो कलोज होंगे individual to the bio, सबको मिला देंगे, एक bio sphere बनेगा, right, so, these are the level of organizations in ecology, अब कोशन कैसे आता है, यहां से बड़ा अच्छा कोशन बनता है, UPC का, आपसे कोशन पूछतेगा, कि सबसे बड़ा कौन सा होता है, तो सबसे बड़ा कौन सा है आपका, bio sphere, right, सबसे छोड़ा क्या है आपका, individual, right, तो आप इसको individual, population, community, ecosystem, and biome, then you will bio sphere, right, so, sorry, मैने इसका अल्टा कर दिया, less होगा, सबसे बड़ा कौन सा होगा, सबसे बड़ा कौन सा होगा, सबसे बड़ा होगा, bio sphere, right, so bio sphere सबसे बड़ा होगा, सबसे बड़ा कौन सा होगा, individual, these are the level of the organization in the ecology systems, na come to the next point. अब हम दिखते हैं की इन्डिजुड क्या है? कौन-कौन से कंपनेंट से जिसको बोलेंगे इन्डिजुड कौन-कौन से पाट है जिसको बोलेंगे हम पॉपलिशन कौन-कौन से पाट है जिसको बोलेंगे एको स्टम So, how of the forms the ecosystem? How forms the biome? And how forms the biosphere? इन सारे मुद्धों पर हम चर्चा करते हैं, चलिए, फर्सट रप्स रपार, वासी देविज़़ इन इबिज वैठा गवठेटर से इन आध्या गविफ्स धनक में इस धंक पार्ट पूने इसलिस इन दिदिशन इसट अदिदिभी विज ए उसदिव विफ्स इस इन विफा इंडिविजवल हैं वो क्या होगे आपके इंडिपेंडेंट होंगे दूसरे सोर्स से, वो किसी के उपर डिपैंड नहीं करेंगे, जैसे हम प्लांट की बात करेंगे, प्लांट क्या होते हैं, प्लांट जो है, वो खुद अपना बोजन तियार करते हैं, वो किसी के उपर डि and that is why this is called individual elements. So, जितने भी individual elements है, that will act as independently. वो independently act हैंगे. That is nothing but your individual elements. Right? Now, come to the next population. So, the population is बात. जितने भी individuals है, जितने भी individuals है, जितने भी इन्डिविजवाद में ने बना भिया, तो एक समाझ कर्म में बान हुआ और वो एक पॉपुलेशन का लाया. So, it is the group of organisms. बाइज भी उपुलेशन का अधमी है, पॉपुलेशन का अधमी है, So, S नाम का अधमी के अलग पॉपुलेशन से. So, the population growth, or we can say the population which is starting, which name starts from the S, or we can say which name starts from the P. So, having the different types of populations, the population is nothing but, it is the group of organization of the same species, that is called populations. So, the population growth rate defines variation of the number of individuals. अब population का growth क्या है, तो population का growth या तो positive growth हो सकता है, या तो negative growth हो सकता है, या तो आप आगे बढ़ेंगे, या तो पीछे हैं, टेगे, right? So, population के दो growth हैं के, one is called positive growth, another is your negative growth. Now, so, if there is a growth is positive, so अगर पोपु dudes अगर बढ़ेंगे is सcomes जो पीछिता, मतलब इपर नंबर आप बढ़ेंगे जोडेब आप आप चा मर्यूचा एपक। इकोशिस्टम, इस डेप सकता हैं का, आप बढ़ेंगे, योजद यो, अवर डेप। आप गरेंगें हैं, ये नंबर आप सब्सक्राइब आपका बढ़ रहा है अगर इमिग्रेशन की बाद कर रहे हैं इमिग्रेशन की बाद कर रहे हैं मतलब इमिग्रेट हो रहे हैं आपके इमिग्रेशन मतलब क्या एक है है इमिग्रेशन एक जगा से हटके दूसरे जगां पे नया है बना रहा है नया habitat में अपने आपको पाल रहा है और यहां से अपना micro-organism create करके वो आगे बढ़ना चाहरा है that is the immigration but immigration मतलब वो जिस habitat में है जिस culture में है जिस environment में है जिस temperature पर work कर रहा है उसी temperature में वो अपने आपको improve कर रहा है that is nothing but immigration अब यह से growth rate यहां पर क्या होगा positive होगा ऐसे समझ लिज़े आप कि आप किसी जगह पर well-establish है जिसे मालो मैं राची पर रहता हूँ अब राची में मैं well-establish हूँ तो वेसा अगर राची में ज्यादा काम करूँगा तो वेसा में ग्रोथ rate positive होगा अब मैं राची से ना हट करके राची से में जला गया डेली मतलब आपने आपको immigrate कर लिया राची से दिली चल लिया नया setup लगाना है मुझे नया things create करना है मुझे नई चीजों पर work करना होगा मुझे तो अबियस है कि यहाँ पर जो growth rate होगा आपका slow हो जाएगा है कि नहीं तो यहाँ पर जो growth rate slow हो जाएगा that is nothing but किस की कारण से growth rate slow होगा या तो death हो जाए या immigrate कर जाए अगर इस दोनों factor आपके आ रहे हैं तो अबियस है कि growth rate आपका क्या होगा negative होगा सकत है न so population का growth rate positive है या population का growth rate negative है इन मुद्धों पर अगर हम बात करें तो इन मुद्धों पर यहाँ पर देख रहे हैं कि population का growth rate either it will be positive or it will be negative right so it may be positive और it may be negative so birth immigrations की बात करें अगर हम then अगर आपका birth rate increase कर रहा है immigrations अपके हो रहे है growth is positive अगर death rate आपका बढ़ गया या immigrate कर गए एक जगा से दूसरे जगा चले गए growth क्या होगा जागा negative हो जागा so these are the main factors these are the main factors right so main factors to growth of your population in biotic and air biotic components is nothing but your growth is positive negative अब आते हैं लोग अब आते हैं लोग अब आते हैं अब फैमिली फैमिली से बने हैं या कॉम्मेटी बस से में ज़िटी अब पर्टिक्लर पॉपलेशन और पर्टिक्लर स्पीसीज इस कॉल्ट कॉम्मेटी ना ग्रोथ कर रहे हैं किसी पर्टिक्लर पॉपलेशन का पर्टिक्लर स्पीसीज का जटी नथीं बट कॉम्मेटी को वहां इसको कई मैजर का मैंजर कोमृटी की बात करें तो जिय से मैजर कॉम्मीटी की बात करें आ χिंदMr. मीजर कम्मेटी की बात करें होंगे, that is nothing but your major community, right, जैसे इस पर example, ऐसा community जो सिर्फ और सिर्फ सन एनर्जी पर डपाइंड करता हूँ, जिसे plant की बाद करने है, plant जो है, source of energy, sun है, water है, तो अभी ऐसे sun की energy को वो ज़्यादा ज़्यादा लेता है, जिसे इस पर example, tropical evergreen forest की बाद करने, जितने भी नॉर्फ इस्ट में forest है, नॉर्फ इस्ट रिजन में चले जाए, सदा आपको सदा बहार आपको मिलेंगे आपको, है न, evergreen forest मिलेंगे, तो जो evergreen forest है, उसका primary source of energy क्या है, sun है, तो sun है, यह क्या major community में है, मतलब यह जो प्रायव, आपके community है, evergreen forest के, बहुत बड़ा है, जितने भी नॉर्फ इस्ट रिजन चले जाए आप, नॉर्फ इस्ट रिजन आपको पता है, नॉर्फ इस्ट रिजन की बात कर रहें, मतलब seven sister state की बात कर रहें, तो seven sister states में आप कहीं पर चले जाएए, आपको हमेशा जो है tropical evergreen forest मिलेगा, तो यह आपके कागाते major community के अंदर, minor community की बात कर रहें, यह mostly dependent होते, अब आपसे इस से इस बीच बन इंडिपेंडेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटेंटें आप लोग देखे होंगे काव डंग पेट या गोबर आप जिसको बुखते होंगे क्या फंगी प्लस अलगाई फंगी और अलगाई का अलगाई की बात करें हम रहें जिसे आप लोग देखते होंगे जहां वाटर पहुं सारे पानी बहुत ज्यादा फ्लो रहा है तो वाहं देखते होंगे आप ग्रीन प्लांट्स हल्का हल्का जो है फ्रीन टाप का जो है वो प्रेट हो जाते है जाट इस कौल फंगाई अलगे अगा पाटा है पाटा एक है फंगी पाटा एक है और पाटा जाना that is nothing but your फंगी लोनों का चो कमिनेशन है that is called liquid उसी को बुलते हम्डों के लोगे लेके लैगे जो यहां पर देखलिये community दो तरह का होता है community एक को बुलते हम major community and बुसरी को बुलते हम लोग minor community so one is called major community स्टूसalis संगंधर एक सिस्टम सिंट की अगर करें इक सिस्टम का थ्लक चाहिए फेनलीं के सक्षमिलियों माइ कभी मिलेक का का। स्मय अधिशन सब्सक्राइब उल खुले इस लोग यह MON bis Dee that is considered to be in the within the community and that is called ecosystem so it is the combination of biotic components plus abiotic components right so biotic plus abiotic component that is called ecosystems this is for example biotic ki baat kare plants tree animals bees birds microorganism waters wild peoples these are the abiotic component this is this is your abiotic component but this is your biotic components so the combination of biotic and abiotic component that is called ecosystems you see kya bole nga hum eco systems agar apse poochah jaye ki what is the ecosystem so ecosystem ko ekhi diagram bole nge it is the combination of biotic and abiotic components that is called ecosystems apse poochah jaye what is the ecology so ecology nothing but study of the all living and non-living beings that is called ecology so ecology that's just as a philosophy ecology it comes and but ecosystem it is considered to be in via entire environment right so the it is the combination of biotic components and abiotic component that is considered to be ecosystems right now first of all consider which one is the abiotic components and what are the types of abiotic components so this is nothing but various types of the abiotic components so in the abiotic combustion components we considered inorganic elements and non-living parts right that is called abiotic component such as soil water air light energy that are the abiotic components right so first of all define what is the energy so energy is nothing but as for example which create energy kya hai joh kisi bhi hum kaam ko karte hai usma mujhe provide karta hai forcefully yaa hum bol sakte isko kisi bhi kaam karne ki chhamta right that is nothing but energy so in the living beings or non-living beings we can say here the sun is the primary source of energy and the sun directly supply the energy but sun can be directly supply the energy so source of energy primary source of energy nothing but the sun the other factors about the components is rainfall right just a baris ki baad karne baris kisi bhi environment ko kisi bhi environment ko create अगे में आआट करने में बहुत बड़बुदा बड़ा मेजर प्रक्तर गोल जिबाता है जैसे आज पर बहुत सारे जो है वर्ट्स की बात करें या बहुत सारे डिफरेंट टैप हो अस्पेसिश की बात करें तो मुश्टली जितने भी अस्पेसिश हैं जहाँ पर रैनफॉल बहुत ज्यादा अस्पेसिश बहाँ बहुत ज्यादा पाए जाते हैं अब बात करोगे जहां राजस्तान की बात करें, जहां पर रेगिस्तान है, जहां पर रेंफॉल बहुत कम हो रहें, क्या वहाँ पर बहुत जादे हैबिटाट्स तो अच्छे हैं नहीं, कि किसी भी एकलोजिक, किसी भी इंवर्मेंटल सिस्टम्स को क्रियेट कर सके, या किसी भी living organism बहुत अच्छे तरीके से रह सके यह तो है नहीं तो जहाँ rainfall बहुत ज़्यादा होगा ओवियस है कि वहाँ living organism बहुत ज़्यादा होंगे वहाँ पर habitat बहुत अच्छा है उनको रहने का वहाँ पर बहुत अच्छे से environment करीट करना है उसके लिए तो सारे faithful environment करीट होगा क जो रिजन है वो temperature अब temperature में भी देखिए आप कि अगरण coldest place की बात करें अब चलिए ऐसा place जहां coldest place बहुत सारे living organism बहुत पाए नहीं जाते है क्यों चुकि वहाँ पर उसे उस तरह का environment create नहीं होता है या आप ऐसे जगह चल जाए जहां बहुत ज्यादा गर्मी temperature बहुत पर भी ecology बहुत अच्छा नहीं है वहाँ पर भी ecosystem बहुत अच्छा नहीं है तो ecosystem बहुत अच्छा हो ओविए इसके लिए क्या चाहिए temperature ना तो बहुत ज्यादा हो और ना ही temperature बहुत कम हो so temperature क्या करेगा? Temperature ए बिए क्रिट करता थीसके लिए इसके लिए इसके लिए चिए करेगा? so to survival of the any organisms temperature play the crucial role right now come to the next atmosphere so when I'm talking about the atmosphere atmosphere it means what it is the combination of total so the earth as atmosphere is responsible for creating conditions of suitable for the existence of a healthy biosphere on this planet right kisip planet me agar healthy biosphere आपको चाहिए atmosphere बहुत अचाहिए so earth atmosphere जो है that is responsible for creating the condition suitable for the existence of healthy biosphere right जैसे आप पढ़ाई कर रहे होते हैं आपके ममी पापा बोलते हैं बिटा यहां का atmosphere अच्छा नहीं है यहां पर पढ़ने पाऊगे मतलब क्या है जो suitable parameters होना चाहिए पढ़ने के लिए सांती चाहिए आपको अच्छे लोगों का संगती चाहिए आपको अच्छे लोग रहना चाहिए आपके साथ तो अगर ऐसे लोग है आपके साथ तो अच्छे साथ पढ़ सकते हैं नेक्स्ट वहाँ पर जो materials है वो materials कैसा है हना materials कैसा है उसको डिपेंड करेगा materials की अगर हम बात करें तो materials organism या इन और्गेनिक जितने भी और इन और्गेनिक components जैसे माल लो organic components की बाग करें जैसे proteins होगे carbohydrates होगे these are the organic components जैसे आपको body को group करना है तो क्या करते आप protein की मात्रा बनाते है आपको energy चाहिए carbohydrates की बात्रा बनाते तो इच आपको अर्गेनिक कंपोनेंट्स for the living veins but the inorganic components just such as carbon dioxide, water, sulfur, nitroids, phosphate, phosphate oxide these all are the inorganic compounds so to maintain any habitat or to maintain any ecosystem to require the material and the material should be either organic or inorganic organic भी होना चाहिए और आपके क्या होना चाहिए inorganic होना चाहिए so these are the a-by-op components which is the nothing but part of the ecosystem right another is latitude and altitude जैसे आपको पताया है कि जैसे जैसे हम अपना height बढ़ाएंगे 6.5 degree Celsius से आपका temperature क्या होता है decrease करना स्टार्ट कर जाता है that is called lapse rate so 6.5 degree Celsius से आपका temperature decrease करना स्टार्ट कर जैसे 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 temperature आपका क्या होगा temperature कम होता चला जाएगा right so latitude and altitude are the main factors of the ecosystem आप देख लिए अगर आपके temperature बहुत कम है और यह से ecosystem आपर बहुत अच्छा नहीं होगा temperature जादा है वहाँ पर भी नहीं होगा so semi-arid की जितने भी regions है जापे temperature वाले regions है उस region में उस region में देखे ecosystem बहुत ही आपका क्या है अच्छा है right so आप तो air becomes your colder dryad that will affect the wildlife so this is nothing but latitude and altitude right so these are the abiotic components abiotic components हो गया sir energy हो गया temperature हो गया latitude altitude हो गया हाना materials हो गया organic compounds हो गया you know rain compounds हो गया so these all non-living beings that is nothing but you are called abiotic components now as students I am going to discuss the biotech components I hope आप लो इंजोई कर रहांगे environment science class class बात यह च्छा से आप लोग को देने कोसिस कर रहा हो आप सबसे बाले concept को समझी and after learning the concept you will go through the questions right so I will solve the all questions of the civil services and engineering services whatever asked in the prestigious exam of the UPSC I will solve the all questions of the environment so don't worry just subscribe my channel and मेरे चैनल के साथ बने रहें प्यार देते रहें मेरे चैनल को जादा जादा सब्सक्राइब करें और share करें तब मुझे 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 मिलता रहेगा सब्सक्राइग so thank you Indian friends now what are the biotic components biotic it means it includes the living organisms so what are the living organisms that is nothing but called biotic components living जिसमें जीव जनतु की बाग कर रहे हम वैसे components वैसे organisms जिसमें जीवन है जीवन यापन है जो आपके प्रदूस कर रहे हैं क्या खाना बना रहे है या किसी खाने पर किसी दूसरी उपर भी depend कर रहे है अपने food और shelters के लिए किसी के दूसरी उपर भी अगर आपका depends कर रहा हो या independent हो अगर उसके अंदर जान है that is nothing but biotic components so all living organisms that is considered as biotic components now these living organisms is classified on the various steps of क्या वो खाना खुद से बना रहा है या अपने खाने के लिए food के लिए डूसरी के उपर dependent है so it is independent or dependent so on the basis of the food creation either it will be dependent or it will be independent so first of all what is the what are the primary producers so the primary producers this is nothing called autotrops जैसे green plants की बात कर रहा है primary producers वो है जो अपना भोजन स्वाई तयार कर रहा है खुद अपने भोजन को तयार कर रहा है it means they make food they make own food that is nothing called primary producers right as for example green plants so they synthesize the carbohydrates from the simple inorganic raw materials and carbon dioxide and water and presence of sunlight by the process of photosynthesis right आपको पता है कि जब भी हम बात करते हैं कि भी या पेड़ पोधा अपना खाना बना रहा है पेड़ पोधा खाना किससे बना रहा है आपका क्या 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 लेगा sun energy लिया light energy लिया वहां से आपका फुत्रा काम क्या किया इस नहीं इन और अर्गनिक raw materials लिये carbohydrates लिये carbon dioxide लिये and presence of sunlight में photosynthesis क्या process अब उससे क्या हुआ अपका अपना खाना बना लिया तो दीज आर दा प्रैम्री producers वह किसी के ओपर dependent नहीं है तो दीज आर दा प्रैम्री producers नाव सेकेंड वन consumers so biotic components में कौन कौन से आगे एक हो गया प्रैम्री producers दूसरा आगया कौन से consumers consumers वह है जैसे हम बोले कि I am the consumers मतलब क्या है कि कि किसी के भी product को मैं consume कर रहा हूं ले रहा हूं मतलब मैं किसी को dependent हूं that is nothing but your consumers that is called heterotops so consumers are incapable of producing their own foods consumers अपने आप कभी भी भोजन बनाते नहीं है they are depends on organic food which is dragged from plants and animals इसका मतलब क्या सब्सक्राइब consumers जो भी होंगे कहेगा which one इस तक consumers जो भी होंगे ये क्या करेगा dependent होंगे सबसे पहले इसकी quality क्या है ये dependent होंगे अच्छ ठीक है सर किसके लिए food के लिए वो food के लिए dependent होंगे दूसरे के उपर अब वो जो food create होगा वो कौन-कौन food create करेगा या तो plants के through होगा या तो animals के through होगा that is called consumers अब consumers जो है दूतरा का होता है consumers एक को बोलते हम micro consumers दूसरे को बोलते हैं macro consumers जहांसे समझ लिए गए आपे micro and macro दोनम एंतर हैं जब भी हम plant और animals की बात कर रहे हैं मतलब अगर food जो अपना तियार कर रहा है by the help of plants and animals that is called macro consumers right and जो decomposers के through कर रहे हैं ऐसे भी चीज होते हैं जिसको बोलते हम लो saprotrops so the micro consumers का एक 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 जांपन हो गया saprotrops saprotrops मतलब decomposers क्या करते हैं decomposers decompose किये and nutrients को कुलिट की and nutrients को कुलिट की so this is nothing but nutrients क्या है भोजन है आपका and food है right so this is nothing but called micro consumers so there are two types of the consumers one is called micro consumers another is called macro consumers so this is your consumers तो आपकर देख लिया हमने biotic components का biotic components को दो चीज होगे आपके consumers होगे living being जीतने लिए that is called biotic components now come to the point ecosystem कितने तरह को उखते what are the classification of the ecosystems right so जब भी हम ecosystem की बात कर रहे ecosystem that is nothing but natural ecosystems right दो तरह का रहे natural ecosystems जो है दो तरह को हुथथा एक को बोधेंगे आप terrestrial ecosystems और दुस्ता को बोलेंगे आप aquatic ecosystems so ecosystems that is nothing but natural ecosystem and these are classified two types one is called terrestrial ecosystem and another is called aquatic ecosystems right now for the terrestrial ecosystem just a forest grasslands deserts and a forest in the jungle grasslands grasslands deserts this is called terrestrial ecosystem right aquatic aquatic water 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 is related to the land and another ecosystem is related to the water and that that is the classification of the ecosystems right so there are two types one is called terrestrial ecosystem another is called aquatic ecosystems right so students here are the ecosystems now in the next video lecture i am going to discuss the further what are the components of the biotic components thank you thank you so much and god bless you all thank you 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 you